Hello and welcome you all, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। बहुत कम बार ऐसा देखा गया है कि वेस्टर्न मीडियाज या western countries non western countries के बारे में कुछ अच्छा, कुछ पॉजिटिव कह रहे हैं, लेकिन बीते कुछ महीनों में जिस तरीके से bharat kay special forces ने ऑपरेशन को अंजाम दिया है, वेस्ट के जो डिफेंस एनालिस्ट वगैरह हैं उनको ये मानना पड़ा, कहना पड़ा कि भारत के जो special forces हैं ये एक वर्ल्ड क्लास special forces हैं। जब से इसराइल और हमास के बीच में वॉर शुरू होता है तब से सोमालियन pirates काफी एक्टिव हो जाते हैं अरेबियन सी रीजन में, और उसके बाद वो टारगेट करते हैं कार्गो शिप को। लेकिन हम कह सकते हैं कि ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट 95% जो अटेम्प्ट किया गया था या किया गया है सोमालियन pirates के द्वारा, उन सभी अटेम्प्ट्स को हमारे special forces ने डिफ्यूज कर दिया, फेल कर दिया। आज हम इसी के बारे में जानेंगे और हम ये भी जानेंगे कि एग्जैक्टली और क्या डिफेंस एक्सपर्ट्स ने हमारे special forces के बारे में कहा है। मगर आगे बढ़ने से पहले आपको मेरा एफर्ट पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, और अगर आपके पास मेरे लिए कोई सजेशन है तो वो भी आप मुझे ईमेल करके बता सकते हैं। पिछले सप्ताह ही हमारे Indian Navy ने एक बहुत ही डेयरिंग और वेल प्लान तरीके से एक commercial ship को सोमालियन pirates के चंगुल से छुड़ाया। ना कि सिर्फ छुड़ाया बल्कि 17 क्रू मेंबर्स को भी सक्सेसफुली बचा लिए और उसके साथ 12 से भी अधिक pirates को कस्टडी में लिया गया। और शायद जो सबसे बेहतरीन चीज रहा इस ऑपरेशन का वो ये रहा कि किसी की भी कैजुअलिटी नहीं होती है। अब शायद एक आम जनता को ये कभी भी समझ में नहीं आएगा कि बीच समंदर में जाके rescue operation को करना, और वो भी जब आपके दुश्मन पायरेसी में एक्सपर्ट हों, जिनको नहीं पता उनको मैं बता दूं कि सोमालियन pirates अगर आप मैप में देखेंगे तो ये है Somalia, क्योंकि ये लोग काफी फेमिलियर हैं इस एरिया से, तो इनके लिए कार्गो शिप वगैरह को हाईजैक करना कोई बहुत बड़ी बात है नहीं। तो आप देख सकते हैं और समझ सकते हैं कि किस तरीके से Indian Navy ने यहाँ पे ऑपरेशन को अंजाम दिया होगा, खास करके उन लोगों के सामने जो एक्सपर्ट ही हैं पायरेसी करने में। अब ये मैं मान के चलता हूं कि हमें ये पता होगा कि Red Sea, Gulf of Aden, Arabian Sea ये दुनिया का one of the most important trade route है, और अगर इस ट्रेड रूट को एक दिन के लिए भी अगर यहाँ पे किसी भी तरीके से अगर ऑपरेशन नहीं होता है तो इससे कहीं ना कहीं जो ग्लोबल इन्फ्लेशन है वो बढ़ने का चांसेस बढ़ जाता है। इस ऑपरेशन को अंजाम देने के लिए Indian Navy ने डिस्ट्रॉयर का इस्तेमाल किया, पेट्रोल शिप का इस्तेमाल किया, इंडियन एयरफोर्स का इस्तेमाल किया, एंड ऑफ कोर्स जो हमारे special forces हैं मरीन कमांडोज उनका भी इस्तेमाल किया। कह ले इन शॉर्ट जो भी एक मॉडर्न वॉरफेयर टेक्निक होता है उन सभी चीजों का हमारे special forces या Indian Navy ने इस्तेमाल किया, और शायद यही सबसे बड़ा वजह है कि क्यों एक भी कैजुअलिटी नहीं होता है और बदले में हम लोगों ने 12 से अधिक pirates को पकड़ा और हमारे क्रू मेंबर्स को भी सक्सेसफुली बचा लिए। और Council of Foreign Relations International Affairs के एक प्रोफेसर कह लें या एनालिस्ट कह लें, ये उनके एग्जैक्ट शब्द हैं कि the success of the operation marks the Indian Navy as a top class force in terms of training, command and control and other capabilities. अब क्योंकि Indian Navy इस ऑपरेशन के बारे में बहुत कुछ खुल के नहीं बताएं, उसके पीछे का एक जो सबसे बड़ा वजह है कि वो ये है कि कोई भी अपने ऑपरेशन या अपने ट्रेनिंग मैनुअल को शेयर नहीं करना चाहता है। अगर वो मीडिया में ज्यादा खुल के ब्रीफ करते हैं तो चांसेस काफी हाई होते हैं कि जो सोमालियन pirates होते हैं वो उस मीडिया ब्रीफिंग को सुन के अपने प्लान को और बेहतर कर सकते हैं। अब वॉर में जो एक चीज का सबसे बड़ा इंपॉर्टेंस होता है वो होता है वेल कोऑर्डिनेशन एंड कम्युनिकेशन। जिस तरीके से इस ऑपरेशन को अंजाम दिया गया और तकरीबन जितने भी जो रिस्पॉन्सिबल लोग थे इस ऑपरेशन में, उन सभी लोगों ने अपने अपने रोल को बहुत ही बेहतरीन तरीके से अंजाम दिया और इसीलिए जो रिस्क फैक्टर था वो ऑलमोस्ट मिनिमाइज हो जाता है। और बाय द वे ये मेरे शब्द नहीं है, ये एक्सपर्ट्स के शब्द मैं आपको कह रहा हूं। अब क्योंकि गल्फ ऑफ एडन या अरेबियन सी के पास से जितने भी जो शिप गुजरते हैं वो कार्गो शिप होते हैं, तो इसलिए उनका वैल्यू भी काफी होता है। तो अगर by any chance Somalian pirates अगर उन सब कार्गो शिप को हाईजैक कर लेते हैं तो चांसेस काफी हाई होता है कि वो उन सब शिप से काफी अच्छे रैंसम यानी कि वसूली कर पाए। और जिस कार्गो शिप को Indian Navy ने पिछले वीक सक्सेसफुली सोमालियन pirates के चंगुल से छुड़ाया, इस कार्गो शिप को पिछले साल दिसंबर के महीने में सोमालियन pirates के द्वारा ही इसको हाईजैक कर लिया जाता है। तो आप ये कह सकते हैं कि ये जो हाईजैक शिप था उसको दोबारा से हम लोगों ने वापस ले लिया। और इनफैक्ट हमारे जो Indian Navy या जो हमारे special forces का इस एरिया में पेट्रोलिंग इतना ज़्यादा अच्छा है कि बीते सात आठ सालों में शायद ही कोई ऐसा सक्सेसफुल ऑपरेशन को अंजाम दिया गया होगा सोमालियन pirates के द्वारा। क्योंकि पिछले साल दिसंबर के महीने में सोमालियन pirates ने इस शिप को सक्सेसफुली हाईजैक कर लिए थे, तो इस बार भी वो हाईजैक के ऑपरेशन को अंजाम देने के लिए वो आ रहे थे। क्योंकि पिछला ऑपरेशन उनका काफी सक्सेसफुल रहा था तो ऑफ कोर्स उनका जो कॉन्फिडेंस था वो काफी हाई था। लेकिन इस बार हमारे Indian Navy उनसे भी ज्यादा सतर्क और बहुत ही प्रॉपर तरीके से Ruen शिप को इंटरसेप्ट करते हैं और उसके बाद ऑपरेशन को अंजाम दिया जाता है, जो कि ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट दो दिन तक कॉन्टिन्यूअसली चलता रहा। तो आप इस सिचुएशन को एक बार आप इमेजिन करके देखें कि बीच समंदर में एक कार्गो शिप रुका हुआ है ऑलमोस्ट, और वो तकरीबन दो दिन से रुका हुआ है और pirates उस शिप के अंदर में है और special forces बहुत ही वेल कोऑर्डिनेटेड तरीके से उस शिप को घेर के रखे हुए हैं। एंड ऑफ कोर्स उस बीच में मल्टीपल राउंड्स ऑफ बुलेट्स वगैरह फायर किए किए गए होंगे। क्योंकि मॉडर्न वॉरफेयर में ऐसा देखा गया है कि ड्रोन का इस्तेमाल बहुत ही ज्यादा इफेक्टिव हो गया है और इसके रिजल्ट्स भी काफी अच्छे आते हैं। तो हमारे Indian Navy ने ड्रोन को भेजा, लेकिन pirates ने क्या किया कि उसके ऊपर गोली चला के उसको डिस्ट्रॉय कर दिया, उसको खराब कर दिया। उसके बदले में जो हमारे वॉरशिप होते हैं वो बहुत ही ब्रूटल तरीके से रिस्पॉन्स करते हैं, जिसमें क्या होता है कि जो हाईजैक्ड कार्गो शिप होता है उसके नेविगेशन मशीन को या कह ले उस पूरे शिप को ही कंप्लीट तरीके से हम डिस्ट्रॉय कर देते हैं। उसके बाद हमारे मरीन कमांडोज पैराशूट के मदद से हाईजैक्ड कार्गो शिप पे वो कूदते हैं। उसके बाद वो अपने ऑपरेशन को अंजाम देते हैं और फिर उसके बाद जब ये ऑपरेशन सक्सेसफुल हो जाता है तो उसके बाद नेवी के द्वारा एक स्टेटमेंट दिया जाता है जहां पे वो ये कहते हैं कि उस ऑपरेशन को लगभग लगभग 40 घंटे से ऊपर उसमें समय लग गए थे और टोटल 35 सोमालियन pirates को हम लोगों ने गिरफ्तार किया, यानी कि वो लोग सरेंडर कर देते हैं। और उसके बाद क्योंकि ये जो कार्गो शिप था जिसको कि सोमालियन pirates ने हाईजैक किया था वो बल्गेरिया का था। अगर मैं अगर मैं मैप में दिखाऊं तो ये बल्गेरिया पड़ता है ग्रीस के पास, ग्रीस के पास। और उसके बाद बल्गेरिया के president social media platform X पे ट्वीट करके हमारे पीएम मोदी जी को वो thank you कहते हैं और साथ में वो भी एक्नॉलेज करते हैं कि जो ऑपरेशन को अंजाम दिया गया Indian Navy के द्वारा, ये काफ़ी एक ब्रेव ऑपरेशन था। और इस ऑपरेशन को देखने के बाद यूएस के फॉर्मर नेवी कैप्टन ये एक्नॉलेज करते हैं कि भारत के जो special forces हैं ये काफ़ी प्रोफेशनल हैं और इनका ट्रेनिंग और डिसिप्लिन काफ़ी हाई लेवल का है। सो इन अ वे हम ये कह सकते हैं कि जो भी इंसिडेंट हुआ है बीते कुछ महीनों में, ये भारत के Indian Navy या हमारे special forces को एक मौका दिया है जहां पे हम दुनिया को ये दिखा सके, बता सकें कि जो हमारे फोर्सेस है ये काफ़ी केपेबल हैं, well well discipline well disciplined हैं और किसी भी तरीके से दुनिया के किसी भी special forces से कम नहीं है। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफ़ी चाहूँगा। मैं चाहूँगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you, take care, goodbye.